नमस्कार दोस्तों, पूरी दुनिया में अभी लगभग 4-4 वैक्सीन सक्सेस हुई है। मॉडर्ना वैक्सीन है, फाइजर वैक्सीन है यूएसए की, ये 95% इफेक्टिव है। रशिया की वैक्सीन स्पुतनिक भी ये 92% इफेक्टिव है। ऑक्सफोर्ड वैक्सीन जो पुणे में सीरम में बन रही है, ये 90% इफेक्टिव है। तो अभी ये कहा जा रहा है कि वैक्सीनेशन के लिए बहुत ज़्यादा डोज की ज़रूरत पड़ेगी और इसको साल 2 साल लग सकते हैं वैक्सीनेशन के प्रोग्राम को। लेकिन दोस्तों, हमें ये सोचना पड़ेगा कि हर आदमी को वैक्सीनेट करने की ज़रूरत नहीं है कोरोना पैंडेमिक रोकने के लिए, ठीक है। अगर सोसाइटी में 50 से 60% लोगों को भी एंटीबॉडीज़ आ जाती है कोरोना के खिलाफ, तो भी ये जो ट्रांसमिशन है वायरस का ये रुक जाएगा और जो ज़िंदगी है पहले जैसे नॉर्मल हो जाएगी। अब देखिए, अगर हम भारत की बात करेंगे तो अभी लोग कह रहे हैं कि 2022 तक जो है वैक्सीन नहीं मिलेगी हर एक बंदे को। भारत की पॉपुलेशन 130-135 करोड़ है, तो हर एक आदमी के पास वैक्सीन पहुंचने में कितना समय लगेगा। तो ये कहा जा रहा है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट टास्क होगा। लेकिन दोस्तों, हम बात करेंगे कि अभी जिन लोगों को कोरोना हो गया है उन लोगों में ऑलरेडी जो है इम्यूनिटी बनी हुई है। अगर शहरी इलाकों की बात करेंगे तो ये लगभग कुछ कुछ एरिया में 30% 40% लोगों तक इम्यूनिटी बनी हुई है। ग्रामीण इलाकों में हालांकि ये कम है, लेकिन अगर हम वैक्सीनेशन स्टार्ट करते हैं तो ये जो परसेंटेज ऐड हो जाएगा, मतलब वैक्सीन देने से जो लोगों में इम्यूनिटी बनेगी, मतलब हम भारत की 30-40 करोड़ लोगों को भी वैक्सीनेट कर देते हैं तो ये इसमें एडिशन हो जाएगा। तो ऐसे हम लगभग 50 से 60% इम्यूनिटी भी बना लेते हैं सोसाइटी में, तो इसका ट्रांसमिशन रुक जाएगा, ठीक है। तो इसका सीधा मतलब क्या है कि जिन लोगों को वैक्सीन नहीं मिली वो भी प्रोटेक्टेड हो जाएंगे। अगर कोरोना वायरस ही स्प्रेड नहीं हो रहा सोसाइटी से तो आपको कोविड इन्फेक्शन कहाँ से होगा? मतलब आपने वैक्सीन तो नहीं मिली है लेकिन सोसाइटी में इसका ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है तो आपको होगा ही नहीं, या चांसेस काफ़ी कम रहेंगे। इसी को Herd immunity बोलते हैं कि 60% लोगों में अगर इम्यूनिटी आ जाती है तो वायरस का ट्रांसमिशन रुक जाता है, ठीक है। तो इसलिए जो डर है कि वैक्सीन आने में बहुत समय लगेगा, हमारे पास आने में साल 2 साल लगेंगे, ये डर भी काफ़ी निरर्थक है, क्योंकि अभी वैक्सीन कैंडिडेट्स एक के बाद एक सक्सेस हो रहे हैं तो बड़े पैमाने पर इसके डोज बनेंगे और जल्दी वैक्सीन मिलने की संभावनाएं बढ़ जाएगी। बच्चों में जैसे कोविड-19 से ज़्यादा सीरियस कॉम्प्लिकेशंस होते नहीं हैं, तो बच्चों को अगर वैक्सीन भी नहीं मिली शुरुआत में तो भी उनमें ज़्यादा रिस्क नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो यंग पॉपुलेशन है उनमें भी ज़्यादा रिस्क नहीं है। तो जो ससेप्टिबल लोग हैं, खास करके जो सीनियर सिटीजन्स है, जिन लोगों को डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, उन लोगों को अगर वैक्सीन मिल जाती है तो जो पॉपुलेशन को रिस्क है ज़्यादा मॉर्टेलिटी की, वो प्रोटेक्ट हो जाएंगी। तो इसकी वजह से इसका मृत्यु दर काफ़ी कम हो जाएगा। तो एक इसके बारे में पॉजिटिव बात है। और अभी बच्चे जो यंग पॉपुलेशन उनमें इतनी ज़्यादा रिस्क नहीं है। और दूसरी बात, मैंने जैसे ऑलरेडी कहा, Herd immunity से इनको इन्फेक्शन होने का खतरा भी कम हो जाएगा और धीरे धीरे सबके पास वैक्सीन आने वाली है। तो आपको ज़्यादा डरने की बात नहीं है कि मेरे पास वैक्सीन कब तक आएगी, मुझे कब मिलेगी, बाकी लोगों को मिल रही है, सीनियर सिटीजन्स को मिल रही है, ससेप्टेबल लोगों को मिल रही है। भाई उनको भी वैक्सीन मिलेगी तो आपको प्रोटेक्शन मिलेगा, ये बात ध्यान रखिए, क्योंकि Herd immunity बनती जाएगी और हर आदमी को Herd immunity का फ़ायदा होगा। दोस्तों, इसके अलावा आपका कोई सुझाव है या सवाल है उसे कमेंट बॉक्स पे लिखना ना भूलें। धन्यवाद।